Hello students, welcome to my YouTube channel AYRASUPPORT. अब आप देख सकते हैं online learning का नाम AYRASUPPORT कर दिया गया है, तो आप इसे सपोर्ट करिए क्योंकि ये आपका अपना चैनल है। आज हम देख सकते हैं एडमिशन न्यूज़ से रिलेटेड न्यूज़ जो आई है, अटल बिहारी वाजपेयी UNIVERSITY के अंदर जितने भी कॉलेजेस आते हैं वहाँ 38% सीटें अभी भी खाली हैं। रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय, बिलासपुर विश्वविद्यालय, Kushabhau Thakre विश्वविद्यालय में प्रवेश की तारीख भी बढ़ चुकी है। तो देख सकते हैं ATAL UNIVERSITY कॉलेजों में 38% सीटें खाली, अब 29 तक होगा एडमिशन। अटल बिहारी वाजपेयी से संबंध 198 कॉलेज हो गए हैं। UNIVERSITY ने 10 कॉलेजों को इस सत्र में मान्यता दी है। इसमें कई ऐसे कॉलेज हैं जिनका पोर्टल तो खुल गया है लेकिन वे कॉलेज कहाँ पर है पता ही नहीं। अब ऐसे में इन कॉलेजों में एडमिशन की प्रक्रिया चल रही है। UNIVERSITY संबंध शासकीय कॉलेजों के स्नातक की इक्कीस हज़ार नाइन ट्वेंटी फाइव सीटों और प्राइवेट कॉलेजों में 23624 सीटों पर एडमिशन चल रहा है। लगभग 1 लाख छात्र आवेदन किए हैं। छात्रों का एडमिशन लेने के लिए 4 से 5 मेरिट लिस्ट जारी कर दी गई है। इसके बाद भी छात्र एडमिशन नहीं ले रहे हैं। शासकीय कॉलेज में तो 80% सीटें भर गई हैं, लेकिन प्राइवेट कॉलेज में 40% ही सीटें भर पाई हैं। शासकीय व प्राइवेट कॉलेजों को मिलाकर अभी तक 62% सीटों पर एडमिशन हुआ है। अभी तक 38% सीटें खाली है। अब ऐसे में उच्च शिक्षा विभाग में एडमिशन के लिए एक बार और तारीख बढ़ा दी गई है। प्रचार की अनुमति से 29 तक और कुलपति के विशेष परमिशन से 29 अक्टूबर तक छात्र एडमिशन ले सकते हैं। अब ये न्यूज़ है कॉलेज की हर सीटों पर प्रवेश की कवायद, तो देख सकते हैं कवायद चल रही है। प्रदेश के उच्च शिक्षा संस्थाओं में 29 अक्टूबर तक प्रवेश दिया जाएगा। कोरोना संक्रमण काल को देखते हुए कॉलेजों में प्र-, प्रवेश की तिथि बढ़ाई गई है। कॉलेजों को की कई सीटें रिक्त ना रहे, इसके कवायद उच्च शिक्षा विभाग द्वारा की जा रही है। इसके लिए कॉलेजों को अपने क्षेत्र में अप्रवेशित का सर्वे करने भी कहा गया है। प्रवेश तिथि बढ़ाने को लेकर जारी आवेदन में कहा गया है कि सीटें रिक्त रहने की स्थिति में प्रचार स्तर पर 29 अक्टूबर और कुलपति के स्तर पर उनतीस बाईस अक्टूबर है प्रचार के, और कुलपति के अनुमति से 29 अक्टूबर तक प्रवेश दिया जाएगा। पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय, बिलासपुर विश्वविद्यालय, Kushabhau Thakre, Thakre पत्रकारिता विश्वविद्यालय समेत प्रदेश के सभी उच्च शिक्षा संस्थाओं में रिक्त सीटें होने पर 29 अक्टूबर प्रवेश लिया जा सकता है। तो यहाँ पे मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि आप जब जानते हैं अभी आर टी आर वी यानी रिवेल और रीटोटलिंग का जो रिज़ल्ट आया है, वो स्टूडेंट्स को भी कहा गया है कि वो भी 22 तारीख तक एडमिशन ले सकते हैं। 22 तारीख यानी कि आज तक कुछ स्टूडेंट्स जिनका रिज़ल्ट परसों ही आया, उन्हें सिर्फ 2 दिन का ही टाइम दिया गया है कि 2 दिन तक अगर सीट खाली है किसी कॉलेज में और आप लेना चाहते हैं एडमिशन तो आप डायरेक्ट जाके एडमिशन ले सकते हैं, ऐसा कहा गया है।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इन इन कॉलेजेस में भी सीटें खाली है, जिसकी डेट अब उनतीस तारीख हो चुकी है। तो अगर कोई स्टूडेंट्स इन कॉलेज, इन UNIVERSITY के अंडर जो कॉलेजेस आते हैं उसमें अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग जाके UNIVERSITY में या कॉलेजेस में बात कर सकते हैं। बस आज ये एक छोटी सी न्यूज़ है जिसको लेके मुझे आपको बताना था, लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि मैक्सिमम ऐसी छत्तीसगढ़ के हर कॉलेज और हर UNIVERSITY में होने जा रहा हो रहा है। जीजीयू में आप देखेंगे तो सेम वही है, सीजीपीटी की काउंसलिंग को लेकर भी यही है। और यहाँ पर तो अभी हम C G D T E I mean C G D M E जो डायरेक्टरेट ऑफ मेडिकल एजुकेशन है बीएससी नर्सिंग को लेके, वहाँ पर तो अभी सीट ही मतलब अलॉटमेंट ही नहीं हुआ है, पता नहीं मेरिट लिस्ट कब आने वाली है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं सीजीपीएटी के द्वारा जो एग्रीकल्चर काउंसलिंग चल रही है उसकी भी, उसमें भी सीटें प्राइवेट कॉलेजेस में हैं अभी। तो बहुत ही ज़्यादा कम सीटों पर प्रवेश हुआ है इस साल। ये सब कुछ कोरोना की वजह से है, इसलिए तारीख पे तारीख बढ़ाई जा रहे हैं। UNIVERSITY और कॉलेजेस वाले देखते हैं कि पूरी सीट इस बार भर पाती है या नहीं भर पाती। लेकिन जो स्टूडेंट्स अभी तक एडमिशन नहीं लिए उनके लिए एक बार और फिर से मौका है। ट्वेंटी नाइन लास्ट डेट है फिर से। आप लोग यहाँ पे जिस कॉलेज में आप चूज़ करना चाहते हैं या UNIVERSITY में, वहाँ पे जाके बात कर लीजिए, सीटें खाली होंगी, जिस जो भी कोर्स आपको करना है तो आपको एडमिशन मिल जाएगा। तो आई होप इस video में मैंने जो भी कुछ बताया आप लोग के लिए थोड़ा बहुत हेल्पफुल होगा। तो मेरे इस video को ज़रूर लाइक करिए और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए आगे की video के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.